सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, आपका Jahnavi Education Hub में स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि NIOS class 12th में यानी बारहवीं क्लास के अंतर्गत हिंदी विषय में कौन-कौन से मोस्ट चैप्टर है जो कि आपके एग्जाम में आने वाले हैं, जिसको आपको पढ़ना है और उसी चैप्टर की आपको तैयारी करनी है। जैसे कि आपको ये पाठ्यक्रम का विभाजन दिख रहा है, तो इस सत्र में 2024 के अंतर्गत ही NIOS ने पाठ्यक्रम का विभाजन किया है, यानी कि आपके पाठ्यक्रम को भार को बहुत ही कम कर दिया गया है ताकि विद्यार्थी आसानी से NIOS में पास हो सके। तो ये आपके कुल 25 चैप्टर दे रखे हैं। 25 चैप्टर में आपके इस चैप्टर को 40% पाठ्यक्रम तो आपका शिक्षक अंकित मूल्यांकन पत्र में यानी TMA में डाला हुआ है और 60% पाठ्यक्रम आपके सार्वजनिक परीक्षा के अंतर्गत डाला हुआ है। तो जो चैप्टर आपके TMA में आएंगे वो आपके एग्जाम में नहीं आएंगे। ओनली उससे आपको TMA के क्वेश्चन के आंसर ढूंढने हैं और TMA तैयार करना है और उसको अपलोड करवाना है। ठीक है, तो ये देखिए, ये जो चैप्टर है यानी कि 9 पार्ट आपके TMA में दे रखे हैं और बारह सोलह पार्ट आपके, अ, सोलह पार्ट आपके, अ, इसमें सार्वजनिक परीक्षा के अंतर्गत दे रखे हैं, जो कि आपके मेन एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो इन क्वेश्चन, इन चैप्टर से ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। तो ये चैप्टर कौन-कौन से हैं, जो मोस्ट Important Chapter है वो आपको देखना है। देखो, चैप्टर नंबर सेकंड है, थर्ड है, फाइव है, seven, eight, nine, ten, thirteen, fourteen, sixteen, seventeen, twenty और, और ये twenty one, twenty three, twenty four और ट्वेंटी सिक्स। ये जो टोटल चैप्टर है, जो है कि 16 चैप्टर है, वही आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो इसके अंतर्गत मैंने 70 चैप्टर तक तो मैंने आपके, अ, जो है चैप्टर पढ़ा दिए हैं। तो आप इस चैनल के ऊपर इस वीडियो को, इन वीडियो को देख सकते हो। हिंदी का क्लास 12th का अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर जाके आपको ये सारे चैप्टर मिल जाएंगे। ठीक है, इन चैप्टर को आप पढ़िए और आपके इन चैप्टर्स की तैयारी कीजिए। और आगे के जो चैप्टर है, अभी ये अ, जो चैप्टर 5 चैप्टर और बकाया है तो उनको भी मैं पढ़ा दूंगी। ठीक है, तो तब तक आप इन चैप्टर्स की तैयारी कीजिए। तो ये मोस्ट Important Chapter है जो कि आपके एग्जाम में आने वाले हैं। तो स्टूडेंट कंफ्यूज ना होए कि आपको सारे चैप्टर नहीं पढ़ने हैं। और दूसरा ये है कि, अ, कुछ स्टूडेंट के कमेंट्स भी आ रहे हैं कि मैम ये हमारे तो ये चैप्टर हमारे बुक में तो मिल ही नहीं रहे हैं या हमारा फर्स्ट चैप्टर अलग दे रखा है। तो देखो ऐसा है, जो स्टूडेंट जो अभी अक्टूबर में एग्ज़ाम दिए हैं उनके लिए तो जो पुराना syllabus था उसी के अकॉर्डिंग उनको तैयारी करनी थी, लेकिन अब जो अप्रैल 2024 में पेपर देंगे जो स्टूडेंट्स, उनके लिए syllabus change हो चुका है। ठीक है, यानी कि पाठ्यक्रम का अब जो वर्गीकरण भी किया गया है, कुछ पाठ भी हटा दिए गए हैं। तो अब जो NIOS के स्टूडेंट्स हैं, जो आगे जो भी एग्जाम देने वाले हैं, वो इसी पाठ्यक्रम के अनुसार उनको तैयारी करनी है। और कुछ राजस्थान स्टेट ओपन स्टूडेंट भी हैं, जो भी क्या है कि राजस्थान स्टेट ओपन स्कूल और NIOS बोर्ड का दोनों का syllabus सेम है, लेकिन हुआ ये कि अभी, अ, इस सत्र के अंतर्गत ही NIOS ने अपना पाठ्यक्रम का भार कम किया है, पाठ्यक्रम को थोड़ा चेंज किया है, पाठ्यक्रम का वर्गीकरण भी कर दिया है, है ना। तो इसकी वजह से, है ना, वो उनका तो syllabus change हो गया, लेकिन राजस्थान स्टेट ओपन बोर्ड ने कोई syllabus change नहीं किया है, जो उनका पहले से चला आ रहा है वैसे ही है, है ना, क्योंकि वो भी NIOS की ही कॉपी है। NIOS में जो syllabus पहले चल रहा था सेम टू सेम वही syllabus Rajasthan state open board में भी दे रखा है। तो इसीलिए उन स्टूडेंट्स को ऐसा लगता है कि हमारा फर्स्ट चैप्टर अलग है और यहाँ फर्स्ट चैप्टर अलग दे रखा है। तो मैं उनको सूचित करना चाहूँगी कि ये जो पाठ्यक्रम है वो NIOS बोर्ड के लिए है, तो आपको कन्फ्यूज नहीं होना है कि आपका फर्स्ट चैप्टर अलग दे रखा है, उसमें कविता कैसे पढ़े, ऐसा कुछ चैप्टर है फर्स्ट वाला, ठीक है, वो दे रखा है, जबकि यहाँ पर ये NIOS का syllabus है, ठीक है। तो ये NIOS स्टूडेंट्स के लिए है और राजस्थान स्टेट ओपन बोर्ड वाले वो जैसे उनका पाठ्यक्रम पहले जो पुराना था और उनके पास पुरानी कोई किताब ही है तो उसी के अनुसार वो तैयारी करते रहे। तो इस तरह से ये आपका syllabus है। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपका कन्फ्यूजन दूर हुआ होगा। और इसके अलावा भी कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट्स, कमेंट्स बॉक्स में लिखिए, कोशिश करेंगे हम आपका इसका जवाब देने के लिए, या फिर उससे संबंधित कोई वीडियो होगा तो वो भी हम बनाकर ज़रूर लाएंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें। इसी तरह की अपडेट और वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। साथ ही में ही हम यहाँ पर आपको सब्जेक्ट की तैयारी भी करवाते रहते हैं, ठीक है। तो NIOS के स्टूडेंट के लिए तो अभी TMA भी अपलोड किए जा रहे हैं, तो अभी वो अपना TMA बनाएं और इकतीस जनवरी से पहले पहले अपना TMA भी सबमिट करवा दें, वरना उसके बाद उनको भारी भरकम अलग से पेनल्टी देनी पड़ेगी, ठीक है। और साथ में ही वो अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भी भरवा दें, क्योंकि बीस जो दिसंबर है वो उनके एग्ज़ाम की फ़ीस की लास्ट डेट है, बिना लेट फ़ीस के उसके बाद उनकी लेट फ़ीस लगेगी, तो एग्जामिनेशन फ़ीस वो जब सबमिट करवाए। तो ये थी अपडेट, है ना। तो ये बारहवीं क्लास के स्टूडेंटों का मैंने डाल दिया है। हालांकि मैं जो भी चैप्टर पढ़ा रही हूँ क्लास ट्वेल्थ में, उनके फर्स्ट में ही मैं ये पाठ्यक्रम भी बता देती हूँ, ताकि उनको पता रहे कि हमें कौन से चैप्टर पढ़ने हैं। और आप NIOS की साइड पे भी जाके आपके जो बफरिकेशन हुआ है पाठ्यक्रम का अपने सब्जेक्ट में, वो आप, वो भी आप देख सकते हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।